Hello friends, अगर आप vlogging करके धेर सारे पैसे earn करना चाहते हो और आपको यह नहीं पता है कि किस niche में आपको work करना चाहिए, कौन से topic पे आपको कितना पैसा मिलेगा, किस topic पे आप work करोगे तो आपको सबसे ज़्यादा पैसा AdSense से मिलेगा, अगर यह चीज आपको नहीं पता है, तो कि आप यह चीज आसानी से पता कर सकते हो, कि कौन से topic पे आपको कितना सारा पैसा AdSense जो है, वो आपको देगा, चाहिए, वो किसी भी category का हो, हर एक category का आप चेक कर सकते हो, और यह पता लगा सकते हो, जिससे आपको यह idea मिल जागा, कि आप किस category पे work करना चाहते हो, और कि इस category में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आप कमा सकते हो, तो friends, चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, उससे पहले अगर आपे शनल पे नहीं हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और बेल आकन प्रेस कर लो, और काफी लंबे समय के gap के बाद मैं इस चैनल पे फिर सारे तरीके में आपको यहाँ पे फिर से बताने वाला हूँ, तो friends, अगर आप इस चैनल पे नहीं हो, और चैनल को पे पहली बार आया हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, यहाँ पे बहुत सारी चीज़े आपके लिए आने वाली हैं, और बीज में मैंने काफी लंबा गैप ले लिया, जिस जो कुछ सिचुवेशन की वज़य से, लेकिन फिर से अब वीडियो कंटिन्यू यहाँ पे आएंगी, तो आप इस वीडियो आप इस चैनल पे फिर से आप वो सारी वीडियो और आपके लिए बहुत सारी हलफुल कंटेंट मैं यहाँ पे डाल है, तो यहाँ पे देखो अब एडसिंस के यह नॉर्मल एडसिंस का जो वैब साइट है उस पे आप आज आओगे, यहाँ पे अगा आगर एडसिंस आप के पास नहीं है तो साइन इन करोगे यहाँ जहाँ पे आयँ आप प्रिदेंस के लिए अप़ आप्लाई कर सकते हों, अब यहाँ पे दो टैब आप यहाँ पे आपको मिलते हैं जिसमें की सबसे पहला टैब Asia and Pacific Countries का होता है और दूसरा जो है वो category select करने का होता है अब यहाँ category वाले section में जब आप आओगे तो यहाँ पे देखोगे arts and entertainment, auto, vehicles, beauty and fitness, book and literature, business, industrial, उसके बाद finance, food and drinks, games, health, मतलब हर एक category यहाँ पे listed है जिस category में आप यहाँ पर blog बनाना चाहते हो अब जैसे कि आप किसी भी categories में चले जाओ अब जैसे कि माल लो आपको news की website यहाँ पे चलानी है तो अब news वाले category यहाँ पे select करोगे और यहाँ पे calculate कर लोगे तो यह देखो calculate करने के बाद यह आपको बता देग category try कर सकते हो दूसरे category में जैसे कि माल लो health वाले sector में अगर आपको try करना है इसका calculate करोगे तो अगर 50,000 view आपका monthly page view 50,000 आता है तो यहाँ पे देखो health वाले sector से आप कितना ज़्यादा earn कर सकते हो 9,462 डॉलर earn कर सकते हो तो यह news वाले category से कहीं ज़्यादा है ठीक आप try कर लेते हैं जैसे अब health हमने try कर लिया health के अलावा दूसरा कोई topic हम देख लेते हैं जैसे कि games का देख लेते हैं अगर आप games के बारे में डालते हो तो यहाँ पे देखो games में 3480 यहाँ पे earn कर सकते हो उसी तरीके से और मैं categories आपको दिखायता हूं अब जैसे कि यहाँ पे categories हैं बहुत सारी categories हैं जिसमें आपको हर एक category का आप check कर सकते हो ऐसे ही जैसे मैं check कर रहा हूँ और आज इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसा उस categories में आप जो है अपना ब्लॉग जो है वह start कर सकते हो आप जैसे यहाँ पे travels हुआ वाले travel वाले में हम देख लेते हैं तो calculate करते हैं तो देखो travel में 5820 डॉलर यहाँ पे मिलता है ठीक है तो यह अब आपको select कैसे करना है तो आप select करोगे इस सभी जितने भी categories हैं इन सभी categories का annual revenue 50,000 views पे आप निकाल लोगे एक जगह आप लिख लेना लिखने के बाद आप देख लेना कि कौन सा सबसे ज़्यादा ह किसमें keywords जो हैं उस पे traffic ज़्यादा है और keyword difficulty कम है यह सारा चीज आप चेक कर लोगे कैसे चेक करना है क्या करना है यह सारा चीज मैं अपने channel पे बहुत सारे videos यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है और हर videos में यहाँ पे मैंने बहुत सारे चीज बताया हुआ है blogging से related तो आप playlist अगर यहाँ पे आओगे playlist पे और playlist पे आने के बाद यहाँ पे आपको blogging से related playlist मिल जाएगा जैसे यहाँ पे और इस playlist में आपको हर एक चीज मिल जाएगा जो आपको चाहिए ठीक जैसे कि यहाँ पे देखो advanced blogging course मैंने यहाँ पे यह advanced blogging course मैंने यहाँ पे डाल रखा है उस सारे टूल्स भी मैंने सुझेस्ट किया हुए तो यहां से आप मेरे चनल पर आ करके देख लेना आपको समझ में आ जाएगा तो इस तरीके से आप जो है हर एक कैटेगरी का revenue यहां पर चेक कर लोगे और चेक करके आप जो है अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो तो यह एक बहुत ही सिंपल तरीका है जो कि Google Adsense ही आपको सजेस्ट करता है I hope कि यह तरीका आपको अगर पहले से पता होगा तो काफी अच्छी बात है आप जो नए लोग हैं जिनको अभी यह नहीं पता है जो अभी ब्लॉग स्टार्ट करना चाते हैं और यह जानना चाते है कि कौन से निच में कितना ज़्यादा ट्राफिक मिलता है कितना ज़्यादा अर्निंग होती है 50,000 पेज व्यूज पे उनके लिए यह वीडियो जो है मैं काफी अच्छे अच्छे टुटोरियल्स आपको यहाँ पे दूंगा और काफी सारी चीज़े यहाँ पे आप से ऑनलाइन अर्निंग सर्ड़र आपको मिलेंगी तो फ्रेंड्स मेक्सियोर कि आप इस चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और बेल अकन प्रेस कर लेना तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे ही सांदार वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर